ASP.NET की हमारी, ठीक है। और फास्ट यूनिवर्सिटी का ग्रेजुएट होने के साथ साथ जो है मैंने मतलब दो मेरा जो बैकग्राउंड है वो फास्ट यूनिवर्सिटी से मैंने बैचलर्स किया हुआ है कंप्यूटर साइंसेस के अंदर। उसके बाद मैंने माइक्रोसॉफ्ट की सर्टिफिकेशन निकाली हुई है। 2018 में मैं एपटेक में ASP.NET का टीचर ही लगा था, वेब के ऊपर लगा था सबसे पहले। और उसके बाद जो है फिर मैं ओमनी के साथ एसोसिएट हुआ 2018 के लेट 2018 में। एंड then फिर उसके बाद 2019 में मैं तब्बा हार्ड में एज एन ओरेकल सपोर्ट पे काम कर रहा था। उसके बाद फिर मैं वापस अपने डेवलपमेंट करियर की तरफ आया। बीच में मैं सपोर्ट की साइड पे निकल गया था, और जो कॉल सपोर्ट दी जाती है सॉफ्टवेयर्स की उसकी साइड पे था। Then फिर उसके बाद मैं दोबारा आया डेवलपमेंट में और मैंने फिर वेब डेवलपमेंट C# पे डेस्कटॉप ऐप और वेब ऐप पे काम स्टार्ट किया। उसके बाद फिर मैंने हाइब्रिड एप्लीकेशन पे काम स्टार्ट किया, आयोनिक एंगुलर उसके ऊपर काम स्टार्ट किया, आयोनिक के ऊपर मैंने काम किया था। Then ionic पे काम करने के बाद फिर मैं थोड़ा सा अपना मेरा करियर आगे बढ़ा और आगे बढ़ने के बाद then फिर उसके बाद मैंने आयोनिक के बाद जो है फिर मैंने रिसेंटली जो है इवेंसिबल सोल्यूशन, बेसिकली ये सऊदीयन बेस्ड कंपनी है, सऊदीया में हमारा हेड ऑफिस है और यहाँ पे हमारी डेवलपमेंट टीम है। IES हमारा मेन पार्टनर है, माइक्रोसॉफ्ट के ऑफिशियल ग्लोबल पार्टनर्स हम लोग। वहाँ पे मैं भी जॉब कर रहा हूँ recently as a senior software engineer. और ये बेसिकली मेरा एक पोर्टफोलियो था और ये सारी मतलब मेरा एक ऑनगोइंग <clears throat> work achievement थी। अच्छा, उसके बाद ये कि वर्कशॉप एक कोर्स के बारे में थोड़ा सा बताते चलें। कोर्स के बारे में देखें, ASP.NET हमारे यहाँ का बहुत वेल ऑर्गेनाइज कोर्स है और बहुत ज़्यादा फेमस कोर्स है। लोग काफ़ी ज़्यादा हमारे पास मतलब मेरे मतलब 2 साल के करियर में ऑलमोस्ट मैंने तकरीबन सिंगल हैंडेडली तकरीबन अगर मैं 2-2 महीने का भी ड्यूरेशन लगाऊँ तो मेरे ख्याल में 30-40 स्टूडेंट मैं ASP.NET के सिर्फ ASP.NET के पढ़ा चुका हूँ। OMNI ACADEMY में मैं जावा भी पढ़ाता हूँ, मैं एंड्रॉयड भी पढ़ाता हूँ, मैं C# भी पढ़ाता हूँ, बहुत सारी और लैंग्वेजेस भी पढ़ाता हूँ। लेकिन सिर्फ पर्टिकुलरली मैं अगर ASP.NET की बात करूँ तो ASP.NET की तरफ काफ़ी इनरोलमेंट्स आती है। लोग अपना करियर माइक्रोसॉफ्ट की तरफ बहुत ज़्यादा परसू करने में इंडल्ज होते हैं, इन्वॉल्व होते हैं, हमसे पूछते हैं और हम काउंसिल भी कर रहे होते हैं। यहाँ पे दोनों काउंसलर बैठे हुए हैं हमारे साथ और ये भी आप लोगों को बहुत अच्छा काउंसिल करते हैं। तो वर्कशॉप रखवाने का सिर्फ मेन मकसद ये होता है हमारा कि स्टूडेंट को और फर्दर डिटेल और टेक्निकल डिटेल्स जो कि मैं दे सकता हूँ एज अ टेक्निकल पर्सन आप लोगों को, तो <clears throat> इसलिए वर्कशॉप रखवाई जाती है। ASP.NET देखें बेसिकली वेब बनाने के लिए यूज़ होता है। इसकी जो बेसिकली अगर मैं इस तरीके से बात बोलूँ कि बैक एंड पे हमारे C# ही चल रही होती है। ASP का मतलब होता है active server pages. Active server pages मतलब वेबसाइट पे जो पेजेस बने हुए हैं वो एक्टिव हो और यूज़र उनको एक्सेस कर सके उसकी। और .NET basically Microsoft का कीवर्ड है, ठीक है ना, फ्रेमवर्क का है। .NET internet से निकाला है, डॉट नेटवर्क, नेट नेटवर्क का नेट निकाला हुआ है उसने। तो बेसिकली ASP.NET यानी वेब, वो लैंग्वेज या वो प्लेटफॉर्म जहाँ पे हम जाके वेब एप्लीकेशंस क्रिएट करते हैं। वेब ऐप्स और वेबसाइट में क्या फ़र्क है? पहले वेबसाइट आती थी, फिर वेब ऐप्स आई। वेब ऐप्स का मतलब ये कि वो मोबाइल रिस्पॉन्सिव भी होती है, वेबसाइट का मतलब ये से वो वेबसाइट की हद तक चलेंगी, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं कि ASP.NET, फिर इसके आगे हमारा करियर निकलता है MVC। तो देखिए ये जो है, ये अगर मैं बात करूँ तो ये चेन ऑफ कोर्सेज है। अगर आपका प्री रिक्विजिशन है, देखिए हर कोर्स का एक प्री रिक्विजिशन होता है। अभी मेरी रिसेंट एंड्रॉइड की भी चल रही थी तो उसमें भी मैंने जावा जैसे रिक्विजिट बोला था अपने एंड्रॉइड के ऊपर। तो इसी तरीके से ASP.NET का प्री रिक्विजिट होता है C#। C# अगर आपकी स्ट्रॉन्ग है तो आपके लिए वेबसाइट में बड़ा प्रॉब्लम नहीं होगी। डेटाबेस का भी आना ज़रूरी होता है इसके लिए, SQL database का। SQL database चले आपको इतनी ना भी आती हो क्योंकि वो हम इसमें ही इन्वॉल्व कर लेते हैं क्रूड ऑपरेशन के अंदर, लेकिन C# आपको आना बहुत ज़रूरी है। ASP.NET आएगी, ASP.NET के बाद फिर हमारा करियर पहुंचता है MVC। दुनिया आज MVC भी नहीं .NET Core पे काम कर रही है। तो ये जो स्टेप्स हैं C#, ASP.NET, ASP.MVC, then पे .NET Core, ये 5 स्टेप्स अगर आप एक बाय एक करके करेंगे तो ना आपको किसी टेक्नोलॉजी पे परेशानी होगी। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि आप कोई भी नई चीज़ सीख रहे होंगे तो आपकी बैक मजबूत होगी, बैक मजबूत होगी वो चीज़ जल्दी सीखेंगे, बैक मजबूत नहीं होगी उस चीज़ को आप जो चीज़ 3 घंटे की है वो 3 दिन में लग जाएगी। तो इसीलिए इसको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें। अगर नहीं कर सकते तो उसको पर्सनली करें कि आप अगर इतनी फीस अफोर्ड नहीं कर सकते कि भाई 5-5 कोर्सेज एनरोल करके करें, तो अगर आप ऐसे नहीं कर सकते तो आप अलग से आके उसकी सेल्फ लर्निंग करते रहें। हमारे यहाँ सपोर्टिव इन्वायरमेंट है, अगर कोई टॉपिक है हम उसकी गाइडेंस आपको खुद प्रोवाइड कर देते हैं कि यार अगर आपको यहाँ से भी नहीं पढ़ना तो आप यहाँ से जाके वेब के थ्रू जाके पढ़ लें। लेकिन अगर आपको नहीं है, टीचर की ज़रूरत है तो डेफिनेटली हम हेल्पफुल हैं और एक अच्छा प्लान आपको बना के देंगे हमारे ओमनी वाले, ठीक है, कि किस तरीके से आप C# और ASP के साथ बनाएं या ASP और .NET MVC के साथ बनाएं। फिर उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ कि अगर मैं ASP.NET development में आता हूँ तो हमारे कोर्स के अंदर अगर मैं बात करूँ तो ASP.NET के अंदर सबसे पहले आपको HTML के बारे में बताया जाता है। HTML का मतलब हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है। HTML, उसके फिर head, title, body. HTML basically देख रहे हैं आप वेबसाइट है, ये जो भी आप लोग देख रहे हैं ये वेबसाइट है, वेबसाइट का फ्रंट एंड है, ये फ्रंट एंड बनता है HTML के ऊपर, इसको हम कहते हैं हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। इसी तरीके से हेड है, ये जो टॉप का एलिमेंट है ये हेड है, ये जो ASP.NET web application लिखा हुआ आ रहा है। इसी तरीके से ये जो हेडिंग है ये हेडिंग कहलाती है। इसी तरीके से ये जो बुलेट्स है ये इसके पैराग्राफ्स कहलाते हैं, ठीक है ना। बुलेट फॉर्मेट में होता है तो बुलेट का टैग लगता है। तो ये बहुत बेसिकली HTML elements होते हैं, कमेंट्स कैसे करते हैं, हेडिंग कैसे डालते हैं, सिंपल पेजेस कैसे बनाते हैं, ताकि ये आपको फ्रंट एंड की नॉलेज हो। साथ साथ इसके साथ CSS भी लगाना आपको आनी चाहिए, तो CSS के बारे में बताते हैं कि भाई CSS किस तरीके से इसमें आप अटैच कर सकते हो।
फिर आपको ASP.NET website हम बनाना सिखाते हैं। वेब के जो कंट्रोल्स हैं, जैसे हम किस तरीके से ASP में इनपुट लेते हैं, किस तरीके से एक पेज से दूसरे पेज पे जाते हैं, किस तरीके से हाइपरलिंक, किस तरीके से ASP का बटन बनता है, किस तरीके से ASP का लिस्ट कॉल होती है, ये सारे के सारी चीज़ें हम आपको बताते हैं। साथ साथ फिर हम आपको आर्किटेक्चर समझाते हैं। जब हम आपको इसकी क्रूड एप्लीकेशन लेके चल रहे होते हैं, जो हमारे सबसे इंपॉर्टेंट गोल होता है इसमें कि CRUD via stored procedure via without stored procedure, inline queries via inline queries via stored procedure, दोनों के थ्रू हम सिखा रहे होते हैं ताकि स्टूडेंट को प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि मार्केट में दोनों स्टैंडर्ड्स फॉलो होते हैं। मैं अभी करंटली खुद वेब ऐप पे काम कर रहा होता हूँ, ASP के ऊपर काम कर रहा होता हूँ, साथ साथ एंड्रॉइड ऐप पे भी कर रहा होता हूँ। तो ये दोनों चीज़ें चल रही हैं, तो मैं हैंड्स ऑन हूँ अभी टेक्नोलॉजी। तो जो मार्केट में चल रहा है मैं आप लोगों को वही फर्दर परसू करता हूँ कि भाई मार्केट में अभी ये चल रहा है, इस तरीके से काम हो रहा होता है, इस तरह से चीज़ें चल रही होती है। तो मैं आप लोगों को प्रोफेशनल टच ज़रूर देता हूँ जब भी मैं पढ़ा रहा होता हूँ, और डेफिनेटली अपना एक्सपीरियंस भी साथ साथ शेयर कर रहा होता हूँ। उसके बाद अगर बात करते हैं, ये हो जाता है हमारा डाटा कनेक्ट हो गया, हम stored update, create, read, update, delete, ये हम देख लेते हैं स्टोर्ड प्रोसीजर के थ्रू। और उसके बिना व्यूज़ का भी आइडिया देता हूँ, व्यूज़ किस तरीके से बनते हैं, ट्रिगर्स, ये सब डेटाबेस की चीज़ें होती हैं। फिर उसके बाद हम ग्रिड व्यू के कंट्रोल के बारे में सीखते हैं, क्योंकि ASP का एक बेनिफिट यही था हमारा ग्रिड व्यू का कंट्रोल। ASP के ग्रिड व्यू का कंट्रोल जो कि हमें एक टेबल स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है, ठीक है, टेबल स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है। और टेबल स्ट्रक्चर प्रोवाइड करने के साथ साथ जो है हमारी इंसर्ट और अपडेट और डिलीट की फंक्शनैलिटी उसी के अंदर परफॉर्म हो जाती है, तो उसको हम ग्रिड व्यू कहते हैं। इसी के साथ साथ वैलिडेशन किस तरीके से लगाते हैं, front end validation, front end HTML CSS JavaScript होता है, बैक एंड हमारा ASP पे चल रहा होता है, ASP यानी C#, दोनों आपस में रिलेट करती हैं। तो बैक एंड हमारा ASP पे चल रहा होता है। इसी तरीके से इसकी फ्रंट एंड वैलिडेशन कैसे लगती है, किस तरह से हम काम करते हैं, वो बताता हूँ। फिर एजेक्स बेसिकली एसिंक्रोनस जावास्क्रिप्ट कहलाती है एक्सटेंशन, ये किस तरीके से कॉल करती है, किस तरह से मास्टर पेजेस बनते हैं, किस तरह से एक पेज से दूसरे पेज पे डाटा लेके जाया जाता है, ये हमारा पूरा गोल होता है। मेन पर्सपेक्टिव होता है कि क्रूड स्टूडेंट को सही आ जाए, क्योंकि देखिए बहुत सारी चीज़ों में क्रूड ही लग रहा होता है। ये एक पेज से दूसरे पेज पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, जैसे मैं अभी यहाँ से क्लिक करता हूँ सर्विसेज पे, सर्विसेज पे मैंने क्लिक करा तो मैंने एम्प्लॉय ट्रेनिंग पे क्लिक करा ना, अब मैं एम्प्लॉय ट्रेनिंग, तो ये बेसिकली एक पेज से, इसको कहते हैं हम हाइपर लिंक के थ्रू एक पेज से दूसरे पेज पे आना। अब ये फ्रंट एंड से भी जाता है, ये बैक एंड से भी जा सकता है। तो जब हम ASP में होंगे तो मैं दोनों चीज़ें बताऊंगा कि भाई फ्रंट एंड से कैसे जाएगा और बैक एंड से कैसे जाएगा। इसी तरीके से अगर हम sign in sign up form खोलते हैं, यहाँ पे sign in sign up form अगर मैं खोलूँ तो sign in sign up form में डेटा जा रहा होता है और फिर उसके बाद डेटा सेव हो रहा होता है, लॉग इन पासवर्ड। तो इस तरीके का लॉग इन पासवर्ड भी हम बना रहे होंगे कि किस तरह से लॉग इन होता है, किस तरह से हमारा पासवर्ड इंसर्ट होता है, इंसर्ट होकर डेटाबेस में सेव हो जाता है। तो ये बेसिकली हमारा कोर्स है। ये बेसिकली उन लोगों के लिए जिनकी नॉलेज, ये बेसिकली समझें, मैं ये कहूँगा कि अगर आपकी वेब का फर्स्ट स्टेप है तो बहुत ज़बरदस्त है और आपका करियर बहुत अच्छा प्रोलॉन्ग होगा और बेस बनेगी आपकी, इससे आप मोबाइल एप्लीकेशन तक भी पहुंच सकते हैं। ये पूरा ट्रैक है। मैंने भी वेबसाइट बनाना सीखी, then फिर उसके बाद मोबाइल एप्लीकेशन क्या आया, तो ये पूरा का पूरा ट्रैक चल रहा होता है। तो आपके पास एक अच्छी अपॉर्चुनिटी, आपने वेब सीखी, then फिर आप MVC और MVC core के ऊपर आए, कोर पे आए, कोर हाइब्रिड है, लिनक्स पे विंडोज़ पे कहीं पे भी डिप्लॉय हो जाती है। डेफिनेटली ये सर्वर साइड लैंग्वेजेस हैं कि सर्वर हमारा दो तरीके से होता है, विंडोज़ सर्वर होता है और एक लिनक्स सर्वर होता है। लिनक्स मतलब यूबंटू, यानी हम खुद डिज़ाइन कर सकते हैं उसको, और विंडोज़ सर्वर यानी ये माइक्रोसॉफ्ट के जैसे विंडोज़ है। माइक्रोसॉफ्ट की सबसे बड़ी डिपेंडेंसी ये थी कि वो जितने भी सर्वर, जितना भी माइक्रोसॉफ्ट का काम होता है वो हमेशा माइक्रोसॉफ्ट के ही सर्वर पे डिप्लॉय हो सकता है। लेकिन जब .NET Core आई तो .NET Core में उसने ये डिपेंडेंसी ख़त्म कर दी, तो इस वजह से मार्केट में आजकल .NET Core का इन्फ्लुएंस आ रहा है। लेकिन स्टिल ASP.NET की बहुत डिमांड है, not only in Pakistan, in UK। मैंने UK के स्टूडेंट्स को पढ़ा है, मैंने ऑस्ट्रेलिया के स्टूडेंट को पढ़ा है, वहाँ पे भी मैंने जो अपना एक प्रोफेशनली इन टच की बात करूँ तो वहाँ पे भी मुझे एक इन्फ्लुएंस ये दिखा कि यार हाँ यार बहुत सारे लोग हैं जो कि ASP.NET की तरफ अभी भी हैं और माइक्रोसॉफ्ट की लैंग्वेज है, ये कभी भी फ्लॉप नहीं हो सकती, इसका करियर बहुत ज़्यादा है। तो it's all for right now. और अगर कोई भी सवाल है तो आप लोग पूछ सकते हैं। वेब पोर्टल डेफिनेटली अभी हम आपको नहीं दे सकते, लेकिन ये समझे जैसे वेबसाइट है इसी तरीके से हमारी चीज़ें बन रही होती हैं और इसी तरीके से हम फंक्शनैलिटी। मेरी आदत ये है कि मैं स्टूडेंट को टॉपिक बाय टॉपिक करे करता हूँ, मैं पूरी वेबसाइट एकदम से नहीं बना के देता। अगर मैं उसको वेबसाइट दे दूँगा, क्योंकि स्टूडेंट को इतनी नॉलेज नहीं होती है कि वो वेबसाइट, मतलब कहने का मकसद है मैं पूरी की पूरी बना के दे दूँ और वो समझ जाए, उसको बहुत टाइम लगता है। तो इसीलिए मैं टॉपिक बाय टॉपिक करता हूँ ताकि आप उन टॉपिक्स को जोड़ के एक अच्छा आउटपुट क्रिएट करें अपने करियर के लिए और उसको फिर फॉलो अप कर सकें। मतलब वेबसाइट बनाने के लिए चीज़ों को जोड़ के आप एक वेबसाइट बना लें, क्योंकि चीज़ें जोड़ के ही आप बना सकते हैं। मैं आपको इतना टच दूंगा कि आप उसके बाद एक वेबसाइट क्रिएट कर सकते हो अगर आप लोग चाहो तो। तो that's all for now. कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं, कोई भी। हेलो,
सर, एक आपने वेबसाइट बताया था और एक आपने बताया था web x.
web application
Web जो है वो मोबाइल्स पे भी होती है एप्लीकेबल।
बेसिकली मोबाइल पे नहीं होती। देखें जैसे अब मैं ये वेबसाइट, मेरी स्क्रीन आ रही है ना अभी आपके पास, मैंने स्क्रीन को छोटा करा, ये बड़ी स्क्रीन हुई हुई है ना, एक मिनट इसको मैं कर देता हूँ छोटा। अब ये देख रही हैं आप, ये एक जगह पे जाके रुक रही है, स्क्रीन एडजस्टेबल नहीं है, ये वेबसाइट बनी हुई है, समझ रही हैं आप। वेब ऐप जो होती है ना वो अपनी चीज़ों को उस हिसाब से सिंक्रोनाइज करती है कि अगर मेरा मोबाइल व्यू है तो मैं इसको मोबाइल व्यू में देख सकूं। मतलब मोबाइल व्यू के हिसाब से लेफ्ट पे अगर चीज़ें, अगर मेरी वेबसाइट की टॉप बार लेफ्ट पे आया हुआ है ना मेन्यू बार, तो मोबाइल पे भी लेफ्ट पे ही आ रहा होगा।
ओ। हम्म
ऐसा नहीं है कि मोबाइल पे लेफ्ट पे आ रहा है और इस वेबसाइट पे टॉप पे आ रहा है। तो वेब एप्लीकेशन ये होती है कि वो मोबाइल पे भी चल रही होती है और वो, लेकिन वो ब्राउजर से ही सर्च होती है। जैसे अब एप्लीकेशन का आइकन होता है ना इंस्टॉल हुआ हुआ हमारे मोबाइल में, लेकिन वो आइकन नहीं होता, वो मोबाइल से ही सर्च हो रही है।
हम्म।
लेकिन अब जो आ रही है नई एप्लीकेशन, जैसे जो बिजनेस एप्लीकेशन है, उसके लिए ये लोग इस तरीके से कर रहे हैं कि उसका एक आइकन भी बना रहे हैं। जैसे मैं एक ERP पे भी काम करता हूँ, बिजनेस सेंट्रल, उसका वेब क्लाइंट का एक आइकन बना दिया, तो जिस आइकन पे मैं क्लिक करता हूँ तो वो मुझे डायरेक्ट URL पे रीडायरेक्ट करता है। तो मतलब समझो उस आइकन को रीडायरेक्ट करने के लिए यूज कर रहे हैं हम URL के ऊपर। तो वेब ऐप्स इसी तरीके की होती है
ठीक है sir. Thank you sir.
basically. Website, हाँ वेबसाइट हमारी ये होती है कि भाई वेबसाइट ये हमारी बनी हुई है और वो है फिलहाल ये कि, और आपका बैकग्राउंड जो है वो किससे है मैं थोड़ा जान सकता हूँ? और कोई सवाल नहीं पूछना आपने, करेंगे तभी तो सेकंड है।
ठीक है, ठीक है, thank you sir.
ठीक है, ठीक है। तो Sunaina Kazi, I think we should.
Ji sir.